Hey guys, welcome back to our mini blog. और आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि आज मेरा बीएड कंप्लीट हो चुका है और मैं यहाँ पर थोड़ा सा वीडियोग्राफी कर रही थी, इतने में पूजा मैम आ गई। तो उसके बाद ना हम लोग यहाँ से गए सीधे नानक मत्ता, क्योंकि हमें थोड़ा सा वहाँ पर गुरुद्वारा देखना था। मम्मी साथ में आई हुई थी तो हम लोगों ने सोचा कि मम्मी को भी दिखा लें। यहाँ पर इतनी सारी फेस थी ना, देखकर इतना अच्छा लग रहा था। और मतलब जो व्यू था ना यहाँ का, वो बहुत ही सुंदर था यार, कि मतलब ऐसा मन कर रहा था कि यहीं रह जाऊँ। तो सब कुछ मतलब बहुत ही अच्छा है यहाँ पर। और जो यहाँ का मतलब इन्वायरमेंट है, जो एटमॉस्फेयर है, वो बहुत ही अच्छा है, बहुत ही कूल है, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, मैं बता नहीं सकती कि मुझे तो फर्स्ट टाइम जब मैं गई तब भी बहुत पसंद आया। और दूसरे दिन ना हम टनकपुर में ही रुके थे और दूसरे दिन उसके बाद हम चले गए थे सीधे माता पूर्णागिरी के मंदिर, क्योंकि हमें वहाँ जाना था। तो हमने सोचा कि चलो एक बार होके ही आते हैं। और जैसे हम वहाँ पर पहुँचे ना, हमारे साथ क्या हुआ कि मैं क्या बताऊँ आपको, लेकिन बता ही देती हूँ कि जैसे हम यहाँ पर पहुँचे ना, यहाँ पर था पार्किंग का एरिया और यहाँ के लोग ना पीछे पड़ जा रहे थे पार्किंग के लिए। और पार्किंग के लिए इसलिए पीछे पड़ रहे थे क्योंकि उन्हें, हम अगर पार्किंग करेंगे ना उनके वहाँ पे, तो उनके वहाँ से प्रसाद लेना कंपलसरी था। और वो प्रसाद का जो रेंज था ना, वो four hundred, five hundred, eleven hundred ऐसे, फोर हंड्रेड नहीं मतलब इलेवन हंड्रेड ऐसे ही था कुछ। और वही प्रसाद आपको ऊपर फोर्टी मतलब मैं फोर्टी रुपये में मिल जाएगा। तो इसलिए मैं आपको एडवाइस देती हूँ, जब भी पहले जाओ ना तो ऊपर से ही प्रसाद लेना। हम पहुँच गए थे और हमने यहाँ पर थोड़ा सा फोटोग्राफी की, उसके बाद हम गए। इतनी सारी दुकानें यहाँ पर लगी हुई थी ना, ये दुकानें दो तीन किलोमीटर ऊपर तक मंदिर है चढ़ाई में, और वहाँ तक ये लगी हुई थी। और ये जो सीढ़ियाँ है ना, ये फोर हंड्रेड एट्टी एट सीढ़ियाँ टोटल हैं, या इससे कुछ एक दो ज़्यादा हो सकती हैं या फाइव हंड्रेड तक हो सकती है। और गोलू जा रही थी अपने पापा की गोद में, तो मैं तो बहुत ज़्यादा खुश थी। लेकिन बाद में गोलू ने मुझे बहुत परेशान किया, ये बोल रही थी खुद ही जाऊँगी, तो बहुत परेशान करती है कि मैं खुद चलूँगी, लेकिन उस भीड़ में बहुत हमें बहुत प्रॉब्लम हो रही थी कि कैसे चलेगी। अब ये देखो यहाँ पर इतनी सारी भीड़ लगी हुई है ना, ऊपर टॉप में मंदिर है मैया का, और यहाँ से भीड़ थी तो हम लोग थे कुछ यहाँ पर इसके पीछे। और दो घंटे की, दो घंटे वेट करने के बाद हमारा नंबर आया। फिर उसके बाद हम जब यहाँ पहुँचे ना, इतनी खुशी हुई, खुशी हुई कि चलो हम लोग मतलब यहाँ पहुँच गए हैं कि इतने मतलब अभी भी बहुत सारे लोग लोग थे हमारे आगे से जिन्हें दर्शन करना था। यहाँ से जो व्यू था ना, वो इतना सुंदर दिख रहा था कि आपको बता नहीं सकते। नेपाल बॉर्डर ऐसे बिल्कुल सामने दिख रहा था और भीड़ तो आप देख ही सकते हो कि कितनी ज़्यादा भीड़ लगी हुई थी। और यहाँ पर दर्शन करने के लिए देखो, ये है आपका Sharadanadi, जो इसको काली नदी बोलते हैं, नेपाल बॉर्डर, इससे पार नेपाल बॉर्डर लग जाता है। यहाँ का व्यू मतलब बहुत ही बहुत ही सुंदर था। और ये पहाड़ी पे है ना मंदिर, तो बहुत डर भी लग रहा था कि इतने लोगों की वजह से कहीं ये आ, मतलब गिर ना जाए। यहाँ पर हम दर्शन करने के बाद थोड़ा सा फोटोग्राफी की, फिर हम नीचे को आ गए थे मंदिर की ओर। और ये मुझे देखकर ना बहुत बुरा लगा, लोग कैसे करते हैं यार, पैसों के लिए ना अपने बच्चे को दिन भर धूप में बैठाए रहते हैं। ये बच्चा ना छोटा सा सुबह से धूप में बैठा हुआ था और शिव जी बन के इसको बैठा रखा था और शाम तक यहीं पर था जब हम लौटे। तो मुझे देख के बहुत बुरा लगा, क्यों लोग अपने बच्चों के साथ ऐसा करते हैं। तो इस मिनी ब्लॉग को यहीं पर ख़त्म करते हैं।